ओम श्री गुरुभ्यो नमः। हरिः ओम। ओम नमः परमर्षिभ्यो नमः परमर्षिभ्यः। ब्राह्मण बंधुस अनेकानेक नमस्कारम्स। ब्राह्मण लोगों की Sandhya vandan प्रक्रिया अत्यावश्यक है। यज्ञोपवीत धारण होने के बाद त्रिकाल संध्या अपन का विधि है। प्रातःकाल, मध्याह्न काल और सायंकाल का समय अपन Sandhya vandan करना शास्त्र विधि है। संध्याहीनो अशुचि ही बोलते, ये शुचि रहना की इच्छा है तो पक्का Sandhya vandan करना। प्रातःकाल प्रातः संध्या समय में करते वो प्रातः संध्या बोलते। मध्याह्न का समय Sandhya vandan कर करे तो वो माध्याह्निक संध्या बोलते। शाम को करे तो वो शाम का Sandhya vandanam बोलते। त्रिकाल का Sandhya vandanam अत्यावश्यक है। अगर से दोपहर को अपन को टाइम नहीं नहीं मिले तो अपन अपन का काम पे अपन बिज़ी है तो ऑफिस वगैरह पक्का सुबह सुबह Sandhya vandanam एंड मध्याह्न Sandhya vandanam भी करना ज़रूर है। नित्य कर्म अनुष्ठान योग्यता सिद्धि बोलते, वो Sandhya vandana प्रक्रिया नहीं किए तो अपन का नित्य कर्म अनुष्ठान सिद्धि नहीं मिलेगा, नित्य कर्म शुद्ध नहीं होता। वेद भाष्य का व्याख्यान में ब्रह्म हत्या बोले तो वह विश्लेषण ऐसा करते। ब्रह्मा बोले तो गायत्री मंत्र, वो ब्रह्मा उपासना, ब्रह्म उपासना, गायत्री उपासना, संध्या उपासना वो करना ज़रूर है। अगर से नहीं किए तो उनको, वो ब्राह्मण को ब्रह्महत्या दोष भी आएगा। ऐसा वेद भाष्य में वो विश्लेषण ऐसा कर रहा, वो वाक्य ऐसा कर रहा है। अगर से अपन बिजी है तो कंपलसरी जलाभिमंत्रम, अर्घ्य प्रदानम, गायत्री मंत्रम, सूर्योपस्थानम तो करना ही करना पड़ेगा। अपन को ब्रह्मत्व रहने को इच्छा है तो ये Sandhya vandan अत्यावश्यक क्रिया है। सुबह करना, आफ्टरनून भी करना, शाम को भी करना पड़ेगा। सब Sandhya vandan करिए, संध्या उपासना करिए। संध्या अधिष्ठान देवता का कृपा अत्यावश्यक है, परिपूर्ण अपन को वो मिलना है। एलिजिबल पर्सन्स सब Sandhya vandan करेंगे, भगवान का कृपा लेंगे।